Traffic क्या होता है आप सभी लोग जानते होंगे। ट्रैफिक का मतलब भीड़ यानी नंबर ऑफ पीपल। आप कहते हैं ना कि रोड पे ट्रैफिक ज़्यादा है यानी कि भीड़ ज़्यादा है, या फिर रोड पे ट्रैफिक कम है यानी कि भीड़ कम है, नंबर ऑफ पीपल रोड पे कम है। इसी तरीके से वेबसाइट पर कितनी ट्रैफिक है उसको हम कहते हैं Web Traffic, यानी कि कितने नंबर ऑफ विजिटर्स हैं जो कि आपकी वेबसाइट को देख रहे हैं, वही चीज़ Web Traffic कहलाती है, या फिर ऑनलाइन ट्रैफिक या फिर इंटरनेट ट्रैफिक भी कहते हैं। तो ये क्या रेफर करता है? Refers to web user who visit a website, यानी कि कितने वेब यूजर्स हैं जो कि किसी वेबसाइट को विजिट कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं, या फिर number of visitors visiting a website is the traffic for that website, यानी किसी वेबसाइट को कितने नंबर ऑफ विजिटर्स हैं जो उस वेबसाइट को देख रहे हैं, उस वेबसाइट का वो ट्रैफिक होगा। क्लियर। अभी जो ट्रैफिक है यानी कि ट्रैफिक कहाँ से आता है, तो ये ट्रैफिक एक तो होता है डायरेक्ट ट्रैफिक जो कि हमने पहले डिस्कस रखा है, डिस्कस कर रखा है। डायरेक्ट ट्रैफिक क्या हुआ कि आपको पता है कि अमेजोन की वेबसाइट पे जाना है, आप अमेजोन का यूआरएल लिंक टाइप करते हो और सीधे वेबसाइट पे पहुंच जाते हो। तो इस टाइप के विजिटर्स को हम क्या कहते हैं, डायरेक्ट ट्रैफिक। वहीं पर दूसरा होता है रेफरल ट्रैफिक। रेफरल ट्रैफिक क्या होता है कि आपको किसी ने रेफर किया, यानी कि आपको किसी ने लिंक भेजा और उस लिंक को क्लिक करके आप जो है उस वेबसाइट पर जाते हो, तो उस टाइप के ट्रैफिक को हम कहते हैं रेफरल ट्रैफिक। वहीं पर तीसरा आता है social traffic. Social traffic means कि जो Social Media पेजेस होते हैं वहां से आपने लिंक पाया और वहां से जो है आप वेबसाइट पे गए, तो उसको कहते हैं Social Media traffic या सोशल ट्रैफिक। वहीं पे इसके अलावा एक और ट्रैफिक आता है, that is search traffic. Search traffic means जो सर्च इंजन का यूज़ करके, यानी गूगल, याहू, इन सब का यूज़ करके जब आप वेबसाइट को सर्च करते हो और उसके बाद जो है आप विजिट करते हो तो उसको कहते हैं सर्च ट्रैफिक। तो ये जो सर्च ट्रैफिक होता है इसको आप दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हो। कौन कौन सा? Organic traffic and paid traffic. Clear? Organic traffic and paid traffic. अब सपोज करिए गूगल, आप ये पिक्चर देख रहे हैं तो गूगल में क्या है कि आप गूगल सर्च इंजन पे जाते हैं तो वहाँ पे आपने सपोज करिए कि आपको लैपटॉप परचेज करना है, तो आपने टाइप किया लैपटॉप, गूगल में सर्च में आप टाइप किए लैपटॉप। अब जब लैपटॉप टाइप करके एंटर दबाते हैं तो आपके सामने सर्च रिजल्ट आ जाता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि कुछ वेबसाइट के नाम जैसे अमेजोन, फ्लिपकार्ट या फिर और जब स्क्रॉल डाउन नीचे करके जाएंगे तो और फर्दर स्नैपडील वेबसाइट के नाम आ जाएंगे। उसी के साथ साथ आप देखेंगे कि कुछ एड्स वहाँ पर दिख रहे होते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं राइट हैंड साइड पर आपको दिख रहा होगा एड, जहाँ पे आपको Dell India, Flipkart, Croma, Samsung, Dell India, इन सब के साइड से एड्स आ रहे हैं। तो यहाँ पे जब कोई जो विजिटर है इस लिंक को, जहाँ पे लिंक दिख रहा है ना आपको लेफ्ट साइड में अमेजोन का लिंक है या लैपटॉप अमेजोन डॉट इन, इसको क्लिक करके जब आप अमेजोन की वेबसाइट पे जाएंगे तो उसको कहते हैं organic traffic, यानी कि नेचुरल ट्रैफिक, यानी कि आपने सर्च वेबसाइट पे गए, सर्च इंजन पे गए और आपको जो है पता नहीं है आपको लैपटॉप चाहिए तो आपने लैपटॉप ढूंढा या फिर बेस्ट लैपटॉप अंडर थर्टी थाउजेंड आपने सर्च किया, उसके बाद जो भी लिंक्स आपको है वहाँ पर शो हो जाते हैं उसमें से आपने क्लिक किया और आप जो है वेबसाइट पर गए, तो उसको हम कहेंगे organic traffic. वहीं पर दूसरा ट्रैफिक क्या हो जाएगा, paid traffic. Paid traffic का मतलब कि जो ऐड आ रहे हैं, जो ऐड आ रहे होते हैं उन लिंक पे क्लिक करके अगर आप वेबसाइट पे जाओगे तो उस टाइप के विजिट को क्या कहेंगे, उस टाइप के ट्रैफिक को क्या कहेंगे, Paid traffic कहेंगे। तो organic traffic आपने सर्च किया, उस, उस वेबसाइट की फेमस होने की वजह से वो सर्च रिजल्ट में सबसे ऊपर आता है और आपने उसी वेबसाइट को क्लिक करके उसके वेबसाइट पे चले गए तो उसको organic traffic कहते हैं। वहीं पे Paid Traffic क्या हो गया कि आपने कुछ सर्च किया लेकिन वेबसाइट बहुत सारे आते हैं, उसके साथ साथ कुछ पेड एडवर्टीजमेंट्स भी आपको वहाँ पे सर्च इंजन पे दिखाई देते हैं। आप जो है एडवर्टाइजमेंट पे क्लिक करके उसके वेबसाइट पे जाते हो तो उसको कहते हैं Paid Traffic. क्लियर? तो organic traffic क्या हो गया? Organic traffic means traffic that comes to website from search result excluding paid ads and direct traffic, यानी कि सर्च रिजल्ट से जो भी ट्रैफिक आता है आपके वेबसाइट पे वो organic traffic होगा। लेकिन याद रहे कि सर्च रिजल्ट में अगर कोई पेड एडवर्टीजमेंट था आपके वेबसाइट का या फिर कोई डायरेक्ट ट्रैफिक आया तो उसको छोड़ के जो भी ट्रैफिक होगा वो organic traffic कहलाएगा। तो are those visitors that land on website from unpaid sources, यानी कि वो सभी ट्रैफिक सोर्सेज या फिर वो सभी विजिटर्स जो अनपेड सोर्सेज से जो है आपके आपके वेबसाइट पर आए हैं उसको हम क्या कहेंगे? Organic traffic या फ्री ट्रैफिक कहते हैं। तो फॉर दिस, इस केस में organic traffic के केस में विजिटर्स को आपके वेबसाइट के बारे में, आपके प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, तभी वो आपके वेबसाइट पर आएगा, वरना आपके वेबसाइट के बारे में जब उसको कुछ आइडिया ही नहीं होगा तो वो आपके वेबसाइट पर क्यों आएगा। क्लियर? तो यहाँ पे organic traffic के केस में आपके प्रोडक्ट के बारे में उसके पास नॉलेज होनी चाहिए। वहीं पर दूसरा है Paid Traffic. Paid Traffic क्या हो गया? Traffic that comes to website from paid या ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट। क्लियर? यानी कि यहाँ पे पेड ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट से जो वेबसाइट पे ट्रैफिक आता है उसको हम Paid Traffic कहेंगे। जो गूगल सर्च में आप गए, गूगल सर्च में आपने सर्च किया, वहाँ पे जितने भी एड्स दिख रहे होंगे उन एड्स में से अगर आप क्लिक करके वेबसाइट पे जाते हो तो उसको हम क्या कहेंगे? Paid Traffic कहेंगे। तो when a person searches for the keyword, the ad for your site would come up and they could click on it. आपको परचेज करना है लैपटॉप, आपने गूगल पे जाके सर्च किया लैपटॉप, लैपटॉप सर्च करने पे वहाँ पे बहुत सारे लिंक्स आ जाएंगे, उनमें से कुछ ऐसे लिंक्स होंगे जो पेड होंगे, यानी कि जो ऐड होंगे। अगर आप उस ऐड वाले लिंक पे क्लिक कर देंगे तो वो Paid Traffic कहलाएगा। This kind of advertising is often paid for based on CPC, जिसको कहते हैं कॉस्ट पर क्लिक। यहाँ पे क्या होता है कि जितनी, जब भी आप कुछ सर्च करोगे और उस पर जब ऐड आ जाएगा तो उस ऐड पे जब भी कोई विजिटर क्लिक करेगा तो उतना ही पेमेंट उसके लिए जो है वेबसाइट को करना पड़ेगा गूगल को। That means the advertiser pays for the amount of traffic going to their page because of this ad, यानी कि जो वेबसाइट का ऑनर होता है वो जो है गूगल को पे करेगा जितने भी ट्रैफिक जो है उस पेड एडवर्टीजमेंट के थ्रू आएंगे, तो उसी को हम क्या कहते हैं? Paid Traffic कहते हैं। यानी कि उन विजिटर्स को अपने वेबसाइट पर लाने के लिए उनको पेमेंट करना पड़ता है, तो इसी वजह से क्या हुआ? Paid Traffic. तो ये जो ट्रैफिक होता है इसको आप कैसे इंक्रीज कर सकते हैं? तो क्वालिटी कंटेंट, बट ऑब्वियसली बात है कि जब आप क्वालिटी कंटेंट दोगे विजिटर्स को तो Paid Traffic जो है या फिर organic traffic जो है वो बढ़ेगा। पब्लिश क्वालिटी कंटेंट रेगुलरली, अब ये नहीं कि एक बार आपने क्वालिटी कंटेंट दी उसके बाद छोड़ दिया, नहीं, रेगुलरली जो है आप क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड करिए। Use long tail keywords in your content, यानी कि जो कीवर्ड्स होते हैं कि उसको आपको यूज़ करना है। अब सपोज करिए कि अमेजोन है, लैपटॉप सेल कर रहा है, लेकिन लैपटॉप कीवर्ड्स वो यूज़ ही नहीं कर रहा है, तो जब भी कोई गूगल पे कीवर्ड लैपटॉप डालेगा तो वो गूगल अमेजोन के वेबसाइट को शो ही नहीं करेगा। इसलिए कीवर्ड्स का यूज़ करना ज़रूरी है। Include media and internal links, आपको जो है मीडिया और इंटरनल लिंक्स को भी इंक्लूड करने की ज़रूरत होनी चाहिए, तभी आपका जो है ट्रैफिक सही होगा, यानी कि जो आपका सर्च इंजन में जो लिंक आएगा वो अच्छे से आएगा। Use social media, social media का यूज़ करिए और ईमेल एडवर्टीजमेंट या न्यूज़ लेटर में भी जो है आपको यूज़ करना चाहिए, जिससे कि आपके वेबसाइट के बारे में लोग जानें। क्लियर। अब बात कर लें गूगल एडवर्ड क्या होता है। गूगल एडवर्ड जो उसको आप गूगल एड्स के नाम से जानते हो, तो ये क्या है, एक ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग प्लेटफॉर्म है। क्या है, ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग प्लेटफॉर्म है, डेवलप बाय गूगल। तो यहाँ पे क्या होता है कि where advertisers bid to display brief advertisements, service offering, product listing और वीडियोस टू वेब यूजर। तो यहाँ पे क्या होता है कि सपोज है कि आपकी कोई वेबसाइट है और आपको जो है एडवर्टीजमेंट कराना है अपने वेबसाइट का या फिर अपने किसी प्रोडक्ट का या फिर अपने किसी सर्विस का, तो आप गूगल एडवर्ड पे जाते हो, गूगल एड्स पे जाते हो, क्लियर। वहाँ पे जाते हो, वहाँ पे आप बिड देते हो और आपके जो एडवर्टीजमेंट्स हैं वो गूगल हर जगह शो करेगा, चाहे वो मोबाइल ऐप में हो, चाहे वो सर्च इंजन में हो, चाहे वो फिर किसी वीडियो पे हो। गूगल जो है वो एड्स वहाँ पे दिखाना शुरू कर देता है और जब भी उसको कोई क्लिक करके जाएगा आपके वेबसाइट पे पहुँच जाएगा। तो it can place ads both in the result of search engine like Google search and on non search website, mobile app and videos. यानी कि चाहे वो सर्च इंजन में हो या फिर किसी वेबसाइट पे, किसी मोबाइल ऐप पे या फिर किसी वीडियोज़ पे हो, वो गूगल जो है आपका ऐड वहाँ पे दिखाता है। आप देखते होंगे कि बहुत सारे जैसे सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम है, तो जब आप उस वेबसाइट पे जाते हो तो वहाँ पे बहुत सारे ऐड आते हैं, तो क्या है वो गूगल एडवर्ड्स की वजह से वहाँ पे आ रहे हैं। आप कोई मोबाइल ऐप यूज़ करते हो तो मोबाइल ऐप यूज़ करते हो तो उसमें भी बहुत सारे एड्स आने लग जाते हैं, तो वो क्या है वो गूगल एडवर्ड की वजह से आ रहे हैं। सर्च इंजन पे जो आपको एड्स दिख रहे हैं वो तो गूगल की वजह से दिखते ही हैं। तो यही गूगल एडवर्ड होता है। तो गूगल एडवर्ड क्या है, एक ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग प्लेटफॉर्म है। अगर आपको अपने प्रोडक्ट की, अपने सर्विस की ऐड करवानी है, ऐड दिखाना है, तो आप गूगल एडवर्ड पे जाइए, वहाँ पे बिड चूज़ करिए और जो है आप जाके डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे एड्स शो कर सकते हैं। यानी कि गूगल ही एड शो करेगा, बस आपको जो है गूगल एडवर्ड पे जाना होगा। तो वहाँ पे जब आप जाएंगे तो आपको पहले वेबसाइट पे जाना है, वहाँ पे जो है आपको लॉगिन करना होगा, फिर अपना कैंपेन टाइप और नेम चूज़ कर लेना है, फिर वहाँ पे एड डिस्प्ले कैसा चाहते हैं आप उसको सेलेक्ट कर लीजिए, आपका बजट क्या है वो सेलेक्ट कर लीजिए, कीवर्ड्स जिससे रिलेटेड, जैसे कोई कुछ सर्च कर रहा है तो उससे रिलेटेड एडवर्टीजमेंट है उसके लिए कीवर्ड्स होना चाहिए आपका। फिर एक ऐड बनाइए और जो है आप उसको सेटअप कर दीजिए और फिर कन्वर्जन ट्रैकिंग जो है कर सकते हैं यहाँ पे कि कितने लोग ऐड के यानी कि गूगल एडवर्टीजमेंट की वजह से कितने ट्रैफिक आपकी वेबसाइट पर आ रहा है, उसको आप जो है गूगल एडवर्ड से ट्रैक भी कर सकते हैं। क्लियर। तो गूगल एडवर्ड क्या हो गया, अगर आपको ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट्स करवानी है डिफरेंट वेबसाइट्स पे, वीडियोस पे या फिर सर्च इंजन्स पे या फिर नॉन पेड जो है नॉन सर्च वेबसाइट्स पे, तो फिर आप गूगल एडवर्ड्स का यूज़ कर सकते हैं। तो बेनिफिट क्या है गूगल एडवर्ड्स का, बट ऑब्वियसली बात है कि ट्रैफिक क्या होगा, इंक्रीज होगा भाई, मैसिव रीच है ना गूगल का, आजकल हर लोग गूगल सर्च करते हैं, गूगल यूज़ करते हैं, तो आप बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आपको जो है मिलेगा अगर आप गूगल एडवर्ड का यूज़ करते हैं। इंक्रीज ब्रांड अवेयरनेस, आपकी ब्रांड अवेयरनेस जो है वो बढ़ेगी, Performance बढ़ेगी, maintain full control of your campaign at all time. यहाँ पे जो गूगल एडवर्ड है अगर आप उसका यूज़ करते हो तो आप जो है पूरा रिसर्च कर सकते हो, पूरा जान सकते हो कि कहाँ कहाँ कैसे कैसे जो है एड्स दिखाए जा रहे हैं और कैसे वो परफॉर्म कर रहे हैं, यानी कि कितना ट्रैफिक उससे जनरेट हो रहा है। और इंपॉर्टेंट चीज़ की कॉस्ट इफेक्टिव, यानी कि ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है। यहाँ पे आसानी से आप जो है कम पैसों में एडवर्टीजमेंट शो कर सकते हैं। तो ये गूगल एडवर्ड्स के कुछ बेनिफिट है। तो होप आपको क्लियर होगा कि ट्रैफिक क्या होता है, organic traffic क्या होता है, Paid Traffic क्या होता है और गूगल एडवर्ड क्या होता है। Google analytics, सपोज करिए कि आपकी कोई वेबसाइट है और आप ये जानना चाहते हो कि आपकी वेबसाइट पर करंटली कितने यूजर्स हैं, कितने विजिटर्स हैं, कितना टाइम वो जो है आपकी वेबसाइट पर व्यतीत करते हैं, यानी कि जब उन्होंने पहला पेज ओपन किया और लास्ट पेज उन्होंने कितने ड्यूरेशन तक देखा, विच पेज उन्होंने कौन सा पेज विजिट किया, कौन सा कंटेंट उन्होंने देखा, ठीक है, उसके साथ साथ यानी आपकी वेबसाइट के साथ साथ वो कौन सा दूसरा वेबसाइट है जो कि वो देखते हैं, या फिर उन्होंने कौन कौन से ट्रांजैक्शंस किए, कौन से उन्होंने कन्वर्जन्स प्रोडक्ट परचेज किए, कौन सा प्रोडक्ट सर्च किया, ये सारी चीज़ों के अगर बारे में आपको जानना है तो Google Analytics वो प्लेटफॉर्म है जिसके जरिए आप ये सारी चीज़ें जान सकते हैं। होता क्या है कि बीइंग अगर विजिटर आप सपोज हम हैं और आप हैं, तो हमें कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए होती तो हम सिर्फ एक वेबसाइट पर नहीं जाते, हम मल्टीपल वेबसाइट पर जाके उसको देखते हैं। तो Google Analytics आपको ये भी बता देगा कि आपका जो विजिटर है वो आपकी वेबसाइट के अलावा और कौन-कौन से विजिटर और कौन-कौन से वेबसाइट है जो कि विजिट करता है। तो Google Analytics ये चीज़ बताता है। Google Analytics आपको ये स्टैटिस्टिक देगा कि किस एज ग्रुप के जो है आपके वेबसाइट देख रहे हैं, यानी कि यानी कि 18 टू 20 एज के ग्रुप देख रहे हैं, या फिर 20 टू 25 एज ग्रुप के देख रहे हैं, या फिर सीनियर सिटीजन्स यानी कि 70 प्लस है, 60 प्लस है, यानी कि आपको जो है एज वाइज आपको दिखा देता है। प्लस आपको जियोग्राफिक लोकेशन के अकॉर्डिंग दिखा देगा कि इंडिया से देख रहे हैं कि पाकिस्तान से देख रहे हैं, श्रीलंका से देख रहे हैं, फिर किसी दूसरे कंट्री से देख रहे हैं, कि यानी कि वो उनका ओरिजिन क्या है वो भी दिखा देता है। तो Google Analytics इसी काम पे आता है। तो Google Analytics क्या है, a free web analytics service है जो कि ऑफर्ड किया जाता है गूगल द्वारा और ट्रैक करता है और रिपोर्ट करता है वेबसाइट ट्रैफिक को। तो वेबसाइट ट्रैफिक यानी कि वेबसाइट पे जो विजिटर्स हैं उनके बारे में, उनके बारे में डिटेल्स को ट्रैक करता है और रिपोर्ट करता है और जो है स्टैटिस्टिकल डेटा जो है प्रोवाइड करता है किसको, वेबसाइट ऑनर को, जिससे कि वो एक स्पेसिफिक डिसीजन मेकिंग ले सकें। होता क्या है कि हम भी जब भी कोई वेबसाइट में कुछ सर्च करते हैं तो कोई ना कोई कीवर्ड्स यूज़ करते हैं, क्लियर। तो वो कीवर्ड्स कौन सा यूज़ किया गया है विजिटर द्वारा वो भी जो है Google Analytics आपको बता देगा कि कौन सा कीवर्ड है जो कि विजिटर्स जो है यूज़ करते हैं किसी भी चीज़ को सर्च करने के लिए। तो ये क्या है, Google Analytics gives the tools you need to better understand your customer, यानी कि जो वेबसाइट के कस्टमर्स हैं, जो विजिटर्स हैं, उनको अगर आपको समझना है कि वो कौन सा कीवर्ड यूज़ करते हैं, कौन सा वेबसाइट पे है जो नॉर्मली देखते हैं, किस टाइप का प्रोडक्ट वो सर्च करते हैं, क्या टॉपिक है जो सर्च करते हैं, इसके बारे में अगर जानना है, उनकी एज ग्रुप क्या है, उनका ज्योग्राफिकल लोकेशन क्या है, ये सब जानना है तो Google Analytics जो है वो प्लेटफॉर्म है। तो Google Analytics जो है वो टू में गूगल ने जब अर्चिन सॉफ्टवेयर कॉर्पोरेशन को परचेज किया था, उसके बाद इसको जो है Google Analytics को उन्होंने लॉन्च किया था। तो ये फ्री Web Analytics है, यानी कि अगर आप वेबसाइट चलाते हो तो आसानी से आप जो है अपने वेबसाइट के बारे में ये पूरी डिटेल जान सकते हो कि कौन यूज़र हैं, कितने विजिटर्स हैं, अभी करंटली कितने देख रहे हैं, कितना समय वो जो है आपके वेबसाइट पर बिताते हैं, कितना कौन कौन सा पेज है जो कि ज़्यादा देखा जाता है, कौन सा कंटेंट है जो उनको ज़्यादा पसंद है, या फिर वो लोग जो हैं कौन सा प्रोडक्ट है सर्च कर रहे हैं, क्या प्रोडक्ट सर्च कर रहे हैं, कितनी प्राइस रेंज क्या उन्होंने ढूंढा है। हम हम लोग करते नहीं है, फिल्टर करते हैं कि लो टू हाई या प्राइस लो टू हाई या फिर हाई टू लो प्राइस कर रहे हैं, या फिर हम लोग करते हैं product below ten thousand, product below twenty thousand. तो इस टाइप के कैटेगरी के जब हम फिल्टर करते हैं तो ये हमारा यूज़र बिहेवियर है और इसको क्या है Google Analytics ट्रैक कर रहा है और आगे चल के जो वेबसाइट ऑनर है वो ना आपको इसी तरीके का सजेशन देगा। आप सपोज कि आपने किसी वेबसाइट पर सर्च कर लिया कि प्रोडक्ट बिलो टेन थाउजेंड, तो आगे जब दोबारा वो वेबसाइट को देखेंगे ना तो आपको प्रोडक्ट बिलो टेन थाउजेंड पहले से ही सजेशन में दे देगा। तो ये हेल्प करता है Google Analytics वेबसाइट ऑनर को। तो आप Google Analytics अगर कभी यूज़ किया हो तो आपको देखेंगे कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो Google Analytics जो डेटा है वो आपको बार डायग्राम में, लाइन डायग्राम में, पाई चार्ट में जो है आपको डिटेल्स डेटा वहाँ पे शो करता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं जो आप पाई चार्ट देख रहे हैं कि कितना है जो कि पेड सर्च से आए हैं, मतलब जो वेबसाइट ट्रैफिक है तो कितना विजिटर्स हैं जो कि पेड सर्च से आए हैं, कितने हैं जो ईमेल से आए हैं, कितने हैं जो सोशल लिंक से आए हैं, कितने हैं जो डायरेक्ट आए हैं, कितने लोग हैं जो कि किसी और रेफरल से आए हैं। फिर नीचे आप देखेंगे नंबर्स दिए गए हैं कि कितना सेशन उन्होंने चार हज़ार छः सौ पैंतीस सेशन, कितना एवरेज सेशन रहा है, न्यू सेशन कितना रहा है, बाउंस रेट कितना रहा है, ये सारी डिटेल्स जो है आपको Google Analytics आपको शो करता है। और इन सब डिटेल्स का यूज़ करके जो वेबसाइट ऑनर्स होते हैं वो जो है स्पेसिफिक डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं कि उनको अपने वेबसाइट में क्या चेंजेस करने हैं, कैसे एडवर्टाइजिंग करनी है, क्या लिंक्स रखने चाहिए, क्या कीवर्ड्स यूज़ करने चाहिए, इन सब पे जो है वो हेल्प करता है। तो Google Analytics की वर्किंग की बात करें कि ये वर्किंग कैसे कम काम करता है, तो Google Analytics acquire user data from each website visitor through the use of page tag. तो Google Analytics क्या करता है, जावा स्क्रिप्ट पेज टैग का यूज़ करता है। ये जावा स्क्रिप्ट पेज टैग क्या होता है, ये हर पेज में जो है इंसर्ट कर दिया जाता है, ये कोड होता है जो कि इंसर्ट कहते हैं। जब वेबसाइट बनता है तो जो पेज बनता है ना वो एच टी एम एल फॉर्मेट में बनता है, तो वहाँ पे क्या होता है कि जावा स्क्रिप्ट कोड होता है, उस कोड को जो है उस हर पेज में डाला जाता है, जिससे कि यूजर क्या क्या चीज़ें परफॉर्म कर रहा है वो सारी चीज़ें पता चल जाती हैं। तो a JavaScript page tag is inserted into the code of each page. This tag run in the web browser of each visitor, collecting data and sending it to one of Google's data collection server. तो ये क्या होता है कि जो भी वेब विजिटर्स होते हैं उनके वेब ब्राउजर में ये टैग रन करता है और उनका पूरा डेटा जो है कलेक्ट करता है। तो Google Analytics can then generate customizable report to track and visualize data such as number of users, bounce rate, average session duration, session by channel, page views, goal completion, and more. तो जब Google Analytics ये सारे डेटा ट्रैक करता है तो उसके बेसिस पे फिर आपको जो है एक रिपोर्ट दे देता है, जहाँ पे आप देख सकते हो कि कितने यूजर्स हैं, कितने लोग करंटली विजिट कर रहे हैं, बाउंस रेट क्या है, एवरेज सेशन क्या है, सारी डिटेल्स जो है आप वहाँ से निकाल सकते हैं। The page tag function as a web bug या फिर वेब वीकन। तो जो पेज टैग फंक्शन है ना वो किसको, उसको हम वेब बग या वेब वीकन भी कहते हैं, टू गैदर विजिटर इन्फॉर्मेशन। वो क्या करता है, विजिटर के इन्फॉर्मेशन को ट्रैक करता है। Clear. However because it relies on cookies the system can not collect data for users who have disabled them. तो यहाँ पे क्या होता है कि हमने पहले ही कुकीज़ डिस्कस कर रखा है कि कुकीज़ क्या होता है। तो कुकीज़ ऐसे कस्टमर, ऐसे विजिटर्स जिन्होंने कुकीज़ को डिसेबल कर दिया होगा तो उनका डेटा जो है वो फिर Google Analytics ट्रैक नहीं कर पाता है। तो जिन्होंने कुकीज़ को एक्सेप्ट किया होगा वो तो, या फिर जावास्क्रिप्ट इनेबल कर रखा होगा वो लोग अगर डेटा जो है ट्रैक हो सकता है, लेकिन अगर आपने जावास्क्रिप्ट इनेबल नहीं किया है या फिर कुकीज़ ब्लॉक कर दिया है तो फिर उस केस में जो है आपका डेटा ट्रैक नहीं हो पाएगा। तो Google Analytics वर्किंग का तरीका यही है कि यहाँ पे क्या होता है कि जावास्क्रिप्ट होता है या फिर कुकीज़ होता है, उनका यूज़ करके यूज़र का या विजिटर का डेटा जो है उनके वेब ब्राउज़र में रन किया जाता है और जो जो पेजेस विजिट करते हैं उनका पूरा डिटेल वहाँ पर ट्रैक करके जो है Google Analytics में पाई चार्ट में, बार डायग्राम में डिफरेंट तरीके से जो है वो रिप्रेजेंट कर दिया जाता है। क्लियर। अब बात कर लें google website optimizer क्या होता है। देखिए google website optimizer कुछ नहीं है, ये क्या है, कुछ टूल्स प्रोवाइड करता है जिसका यूज़ करके आप जो है अपने चीज़ों को टेस्ट कर सकते हैं। यानी कि सपोज करिए आपने एक ऐप बनाया तो 1.0 था, फिर आपने 2.0 किया, तो 1.0 का क्या Performance रहा है, 2.0 का क्या Performance रहा है, उसको जो है आपको एनालाइज करने में हेल्प करता है। इसी तरीके से सपोज करिए आपने मल्टीपल पेजेस जो है डेवलप कर रखे हैं वेबसाइट में, आपने कई सारे पेजेस डेवलप कर रखे हैं, तो आपको ये जानना कि कौन सा पेज बेटर है, कौन सा पेज कम परफॉर्म कर रहा है, तो आप जो है google website optimizer का यूज़ कर सकते हैं। तो गूगल ऑप्टिमाइज़र, ये जो google website optimizer है, इसको पुराना नाम था, अब जो है इसको क्या कहा जाता है, गूगल ऑप्टिमाइज कहा जाता है। तो ये क्या है, freemium web analytics and testing tool है जो कि गूगल देता है। जैसे Google Analytics हो गया, उसी तरीके से गूगल ऑप्टिमाइज या फिर google website optimizer है जो कि फ्री है, फ्री है और Web Analytics का टूल है और जिससे जो है टेस्ट भी कर सकते हैं आप अपनी वेबसाइट को। तो Google optimize offers A B testing, जो कि हमने पहले डिस्कस कर लिया। ए बी में क्या होता है कि पहले वर्जन क्या था, दूसरा वर्जन क्या है, दोनों में आप टेस्ट करते हो कि कौन अच्छा परफॉर्म कर रहा है। Website testing and personalization tools for small business to help deliver engaging customer experiences. तो यहाँ पे क्या है कि कस्टमर को आप एंगेज कर सके, उनको एक अच्छा एक्सपीरियंस दे सके, इसके लिए जो है स्मॉल बिजनेस गूगल ऑप्टिमाइज का यूज़ करते हैं, जिससे वो अपने वेबसाइट को टेस्ट करते हैं और उसके अकॉर्डिंग फिर डिसीजन लेते हैं कि क्या उनको चेंजेस करने हैं, क्या चेंजेस नहीं करने हैं। तो optimize allows you to test variants of web pages and see how they perform against an objective that you specify. यानी कि भाई हर पेज को क्रिएट करने के पीछे कोई ना कोई ऑब्जेक्टिव होता है, तो वो ऑब्जेक्टिव सक्सेसफुल हुआ कि नहीं हुआ। आप सपोज करिए कि आप जो है अपने वेबसाइट का कलर कॉम्बिनेशन चेंज करें, पहले ब्लू था, अब आपने उसको जो है ग्रीन कर दिया, फिर रेड कर दिया। तो अब आपको ये जानना है कि ब्लू करने पे ज़्यादा विजिटर्स थे या फिर ग्रीन करने पे ज़्यादा विजिटर्स थे। तो गूगल ऑप्टिमाइजर जो है इसमें आपको हेल्प करता है इस चीज़ को चेक करने में। Optimize monitors the result of your experiment and tells you which variant is the leader, यानी कि कौन सा वेरिएंट लीडर है, वन पॉइंट ओ ज़्यादा अच्छा था कि टू पॉइंट ओ ज़्यादा था, ग्रीन कलर अच्छा था कि ब्लू कलर अच्छा था, क्या चीज़ अच्छी थी, तो उसको आपको एनालाइज करने में हेल्प करता है कौन, गूगल ऑप्टिमाइजर। इसी तरीके से ए बी टेस्टिंग की तरह ही मल्टीवेरिएट एक्सपेरिमेंट, तो मल्टीवेरिएट एक्सपेरिमेंट भी क्या है, गूगल ऑप्टिमाइजर ही जो है आपको अलाउ करता है। तो यहाँ पे क्या करता है कि आप कंपेयर कर सकते हो परफॉर्मेंस ऑफ वेरियस पेजेस, यानी कि आपके वेबसाइट में चार पाँच पेजेस हैं सपोज करिए, तो चार पाँच पेजेस को जो है आप कंपेयर कर सकते हैं कि कौन से पेज का परफॉर्मेंस ज़्यादा है, किस पेज पे ज़्यादा व्यूज़ आ रहे हैं, किस पेज पे कंटेंट ज़्यादा देखा जा रहा है, सेशन टाइम जो है वो किस पेज पे ज़्यादा है। क्लियर। ये जो फंक्शंस हैं ये नॉर्मली आपको तभी प्रोवाइड किए जाएंगे जब आपके वेबसाइट पर एक हज़ार विजिटर्स पर वीक आते हों, यानी आपने कोई वेबसाइट बनाई है और हर हफ्ते जो है कम से कम एक हज़ार विजिटर्स जो है वो विजिट कर रहे हैं, तो मल्टीवेरिएट ऑप्शन का आपको मिल जाएगा। वहीं पे ए बी टेस्टिंग का मिलता है जब आपके वेबसाइट पर एक हज़ार से कम लोग विजिट करते हैं किसी एक वीक में, तो आपको जो है आप ए बी टेस्टिंग का यूज़ कर सकते हैं। क्लियर। तो Google Analytics क्या है, ये एक प्लेटफॉर्म है Web Analytics का, जहां पे आप ट्रैक कर सकते हैं अपने वेबसाइट ट्रैफिक को कि वो कितने नंबर्स हैं, विजिटर्स हैं, कितना ड्यूरेशन वो आपके वेबसाइट पे देते हैं, कितना कौन सा पेज ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है, कंटेंट कौन सा उनको पसंद है, कीवर्ड्स कौन सा है, कहाँ से ट्रैफिक जनरेट हो रहा है, पेड सर्च है, organic traffic है, डायरेक्ट है, ठीक है। उसके बाद जो है google website optimizer होता है जो कि आपको टेस्ट करने में हेल्प करता है कि जो डिफरेंट डिफरेंट पेजेस हैं या फिर डिफरेंट डिफरेंट वर्जन्स होते हैं आपकी वेबसाइट के, उनमें कौन सा अच्छा परफॉर्म कर रहा है। क्लियर। उस बात कर लें बेनिफिट्स की, तो बेनिफिट्स सभी को पता ही है कि भाई पहली चीज़ तो free and easy to use है, फ्री है और ईजी है, ज़्यादा इसमें कॉम्प्लिकेटेड नहीं, कॉम्प्लेक्स फंक्शंस यहाँ पे नहीं होते हैं। ट्रैक ऑनलाइन ट्रैफिक, आपका जो ऑनलाइन ट्रैफिक होता है उसको ट्रैक करता है और आपको रिपोर्ट देता है। अंडरस्टैंड यूजर बिहेवियर, यूजर क्या सर्च कर रहा है, उसको क्या चीज़ें चाहिए, वो किस टाइप के परफॉर्मेंस जो है एक्टिविटीज़ परफॉर्म करता है आपकी वेबसाइट पे, वो सारी चीज़ें जो है आपको यहाँ पे बताया जाता है। उसका डेमोग्राफिक क्या है, वो कहाँ से लोकेशन से सर्च कर रहा है, कौन सा एज ग्रुप का है। डेटा रिपोर्ट एंड कस्टमाइजेशन, यहाँ पे जो वेबसाइट ऑनर्स होते हैं उनको जो है डेटा रिपोर्ट मिलता है और कस्टमाइज डेटा मिलता है। उनको जिस टाइप का डेटा देखना है, पिछले एक महीने का डेटा देखना है, पिछले एक साल का देखना है या स्पेसिफिक डेट या टाइम का देखना है, तो वो सारी चीज़ें वहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हैं। Improve online advertising with marketing analytics, आप जो है अपनी ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग को यहाँ पे इंप्रूव कर सकते हैं। आप सपोज करें कि पेड सर्च है, पेड सर्च से ट्रैफिक बहुत कम आ रहा है तो फिर आप उसको पेड सर्च को बंद कर सकते हो, या फिर पेड सर्च से ज़्यादा ट्रैफिक आ रहा है तो आप एडवर्टाइजमेंट्स पे और ज़्यादा खर्च कर सकते हो। Improve search engine optimization and content marketing, यहाँ पे क्या है कि आपका जो है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन और कंटेंट मार्केटिंग भी डेवलप होगा। क्यों? क्योंकि जब आपको पता चलेगा कि कीवर्ड्स कौन से हैं, क्या चीज़ें ढूंढा जा रहा है, वो सारी चीज़ें जब अपनी वेबसाइट में इंक्लूड करेंगे तो आपका जो सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन और कंटेंट है वो भी इंप्रूव होगा। कन्वर्जन ट्रैकिंग, यहाँ पे क्या है कि कितने लोग आपके वेबसाइट पे आते हैं और फिर वो कन्वर्जन होता है, यानी कि वो अपना टास्क कंप्लीट करके जाते हैं। पूछ रहे कि आपकी जो वेबसाइट है वो ई कॉमर्स की वेबसाइट है, तो कितने लोग आपकी वेबसाइट पे आए हैं और कितना परचेज करके गए हैं, किस लॉट का परचेज करके गए हैं, वो सारी चीज़ें जो है यहाँ पे ट्रैक करके आपको बताएगा। And find your target audience, यानी कि आपका जो टारगेट ऑडियंस है वो कौन हो सकता है, उसको कैसे कवर किया जाए, उसको कैसे अट्रैक्ट किया जाए कि वो आपकी वेबसाइट पे आए, वो आपका ट्रैफिक बने। ये बेनिफिट्स होते हैं। लिमिटेशंस की बात कर लें तो यहाँ पे पहली चीज़ है अप्रॉक्सीमेशन। यहाँ पे जो भी डेटा होता है वो एक्यूरेट नहीं होता है, वो अप्रॉक्सीमेट होता है। क्लियर, क्योंकि बहुत सारे ऐसे डेटा होते हैं जो Google Analytics जरूरी नहीं है कि वो सभी डेटा को कैप्चर कर सके। यहाँ पे मिसिंग इन्फॉर्मेशन भी होती है। जैसे क्या होता है कि जो लोग कुकीज़ को ब्लॉक कर देते हैं या फिर जावा स्क्रिप्ट ऑफ कर देते हैं तो उनका डेटा क्या है, एनालिटिक्स कैप्चर नहीं कर पाता है। तो यानी कि यहाँ पे क्या हो गया, इन्फॉर्मेशन मिस हो गया, और इसी वजह से क्या होता है, अप्रॉक्सीमेट होता है, एक्यूरेट नहीं होता है। It may include robot activity. Robot activity means की क्या होता है कि बहुत सारी चीज़ें कंप्यूटर में इतने डेवलपमेंट हो गए हैं कि आप वेबसाइट एज अ ह्यूमन चलाते हैं, लेकिन रोबोट भी उस वेबसाइट को चला सकते हैं। तो लोग क्या करते हैं कि ट्रैफिक ज़्यादा जनरेट करने के लिए कि अपने हमारे यहाँ पे व्यूज़ ज़्यादा आ रहे हैं तो उसके लिए जो है रोबोटिक का यूज़ करते हैं। तो इसलिए आप देखते होंगे कि कई बार कई जगह पे कैप्चा कोड मांगा जाता है। तो कैप्चा कोड इसीलिए मांगा जाता है ताकि ये वेरीफाई हो सके कि आप रोबोट तो नहीं है, कि यानी कि आप फर्जी विजिट तो नहीं कर रहे हैं। क्लियर, तो इसको भी एनालिटिक्स जो है इंक्लूड कर लेता है। तो यहाँ पे क्या होगा कि डेटा कहीं ना कहीं गलत हो जाता है। Count internal traffic, internal traffic कहने का मतलब कि जो वेबसाइट, जो जिसकी वेबसाइट है उसके भी व्यूज़ वहाँ पे काउंट हो जाते हैं, उसके भी जो विजिट्स हैं वो भी काउंट हो जाते हैं। तो इससे क्या होता है कि एग्जैक्टली नहीं पता चल पाता है कि बाहर के कितने लोग हैं, अंदर के कितने लोग हैं। तो कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा लिमिटेशन है जिसको कहीं ना कहीं इनको रिमूव करना पड़ेगा। क्लियर, तो ये लिमिटेशंस हो गए। तो होप आपके डाउट्स क्लियर होंगे। Wish you all the best, keep watching.